हेलो एवरीवन, स्वागत करती हूँ एक बार फिर से आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल में। तो आज मैं आप सभी के लिए लाई हूँ sakargandi ki chaat की recipe. देखिए, कुछ चटपटा खाने का मन हो और जब कुछ समझ में ना आए तो फटाफट से sakargandi ki chaat बनाइए। और आज मैं आपको कुकर में शकरकंदी उबालने का अपना तरीका भी बताऊंगी। तो यहाँ पर देखिए, शकरकंदियाँ मोटी थी तो मैंने इनको दो दो पीस में कट कर लिया है। अब मैंने कुकर में थोड़ा सा लगा दिया है घी। यहाँ पर आप चाहें तो सरसों का तेल भी यूज कर सकते हैं या फिर रिफाइंड ऑयल भी, कोई भी आप चिकनाई यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने सबसे पहले कुकर में डाल दी है थोड़ी सी चिकनाई, और चिकनाई डालने के बाद उसमें एक एक करके अपनी सारी शकरकंदियाँ डाल दूँगी। तो यहाँ पर मैं अपनी शकरकंदियाँ डाल रही हूँ। तो ये देखिए, ये मैंने सारी शकरकंदियाँ डाल दी हैं। ये लगभग मेरी एक किलो शकरकंदियाँ हैं। अब ये एक कॉटन का कपड़ा ले लिया है मैंने, इसको अच्छे से भिगो लिया है पानी में और इसकी चार तय करके शकरकंदी के ऊपर से इसको रख दिया है। इस पर हल्का सा डाल दूंगी पानी, बहुत ही हल्का सा, ज़्यादा नहीं, एक से दो चम्मच, क्योंकि शकरकंदियाँ ज़्यादा मोटी हैं। अगर शकरकंदी आपकी पतली हो तो पानी नहीं डालना है, सिर्फ गीला कपड़ा ही ढकना है। आप कुकर को बंद कर देंगे और गैस को बिल्कुल सिम कर देंगे। देखिए, अब धीमे धीमे आंच पर इसे आधा घंटा तक पकने देंगे। आधा घंटे के बाद कुकर खोल कर देखेंगे तो हमारी शकरकंदी अच्छे से पक जाएंगी। देखिए, अगर गैस तेज होगी तो हमारी शकरकंदियाँ कुकर की थली के साथ चिपक जाएंगी और वो जल जाएंगी। अब ये देखिए, शकरकंदी बहुत ही अच्छी हमारी उबलकर तैयार हो चुकी हैं। तो इन्हें निकालेंगे एक बर्तन में ठंडा होने के लिए। यहाँ पर ये मैंने सारी शकरकंदी निकाल ली है। अब इन शकरकंदियों का छिलका निकाल लिया। देखिए, मैंने यहाँ पर तीन शकरकंदी की चाट बना रही हूँ, तो मैंने शकरकंदियों को अच्छे से छील लिया है और मोटे मोटे पीस में इस तरीके से कट कर लिया है। ये देखिए, अब डाल दी इस पर हरे धनिया की चटनी, ये डाल दी इमली की मीठी चटनी। हरे धनिया की चटनी, इमली की मीठी चटनी मैं हमेशा बनाकर रखती हूँ। ये थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर चटपटा करने के लिए, ये काला नमक, यहाँ पर डाल दिया मैंने चाट मसाला और थोड़ा सा डाल दूंगी हरा धनिया। और अब इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। तो ये अब हमारी चटपटी sakargandi ki chaat तैयार है। तो अब इसे कर लेंगे हम सर्विंग बाउल में सर्व करने के लिए। ये देखिए, कितनी अच्छी खिली खिली चाट हमारी तैयार हुई है। ये खाने में बहुत टेस्टी लगती है। आप भी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए और आप सभी को मेरी रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। Thank you.